तो चलिए आज अपन discuss कर लेते हैं learning behavior क्या होता है किसके बारे में discuss करने वाले हैं learning behavior के बारे में अब देखिए जो behavior होता है अब behavior word को आपकड़िए behavior होता है वो दो type से हो सकता है एक तो learning behavior हो सकता है एक innate behavior हो सकता है आज अपन बात करने वाले हैं only for learning behavior के बारे में तो देखे, behavior का word आपने सुना होगा जैसे वेवार इसको बोलते हैं जैसे कभी आपने सुना होगा अपने ही घर के अंदर कि इसका जो वेवार है मतलब इसका जो वेवार है या बोलने का जो तरीका हो गया या जो भी तरीका है वो तरीका क्या है कि बोलते हैं कि ये तो अपने दादा जी, पढदा जी, माता जी, भुवा जी इनसे क्या है? मिलता जूलता है इनके similar है तो उस चीज को तो क्या बोलते है? innate behavior मतलब वो क्या होता है जनमजात होता है कोई ने कोई अपने जो पूरवाज होते हैं उनसे वो आया हुआ होता है तो उसको तो बोलते हैं innate behavior एक आजाता है learning behavior अब लर्निग इन कृषिश है अब स्एक्टो से विवार को क्या करते हैं सीक उसे विवार हो गया होता है जरूरे थोड़ी ना कि इसका बच्छा बहुत नहीं । तो क्या अब कि अब बाइक चलानी आती है आरहा है बाइख चला रहे है संगील चलारे तो जरुरी ठोड़ ए कि आपको संगách चलानी आरे तो आपके पुट्र को या जो भी नर्मको संगील चलानी याया एक ऐसा नहीं होता है यह चीज किया होती है, अपनको सीखनी पड़ती है, learning करनी पड़ती है, इसी को क्या बोलते है, learning behavior बोला जटा है, that's clear, okay, तो देखें, learning behavior है क्या, तो learning behavior क्या, यह adaptive change होता है, क्या होता है, adaptive change है due to experience, adaptive change होता है, लेकिन किसके कारण होता है, experience के कारण है, यह अपन को क्या करता है, सीखना पड़ता है, experience जो अपना होता है, उसके थूँ अपन को क्या करना पड़ता है, learn करना पड़ता है, उसको क्या ब होता है इड इन्व Bomb nervous system ही इन्विएवियर के लिए होता है , एट वरकिन की की रिवायमेंट होती है जरूरत होती है ॉक्षा को ये तो अपने बात कर दें है लेर नर्फ कर लेता है लेर किamorphasto में दो THE चीज़ पूछी जा सकते हैं एक direct question बन सकता है कि learning behavior को क्या कीजिए explain कीजिए अब उसके अंदर type भी आ जाते हैं तो types की बात करें learning behavior के तो ये total 6 types के होते हैं जो आपको सामने दिख रहे हैं imprinting, habituation, conditional reflex type first and second latent behavior and insight behavior learning sorry, insight learning, ये total 6 types होते हैं अब बात कर लेते हैं one by one imprinting क्या होते हैं तो imprinting जो behavior होता है वो क्या होता है ये कोई भी organism, living organism होगा, living जो भी animal होगा वो क्या करेगा, during जो उसका sensitive period होता है, मतलब जब उसका जनम होता है तो उसका क्या होता है, development का जो time होता है, वो कौन सा होता है sensitive period होता है, उस time के अंदर उसमें क्या होती है, जो learning याना, सीखने की जो capacity होती है अब आपने देखा होगा, छोटा जो बच्चा होता है, उसमें क्या होता है, सीखने की जो capacity होती है, बहुत ज्यादा होती है ङथा लिए मतलब और आपने भी देखा कोगा होगा चोटा बच्चा होता उसके ताएन जो बी क्वे अपने जो परिवार के दादा दादी हुई जा जाचा चाची जो उसके पास में आते हैं वो उनके पास में क्या हो गिल मिल जाता अब बाइचान को नया सना जाएगा तो उसके पास मैंगा उसको लेगा तो क्या होगा रोने लग जाएगा तो वह चीज क्या हो रही है उपे में इंप्रिंट हो रही है निया किस hazard कहारो Trinity बर्ड ने क्या दिया एक दिया उस एक को उन्होंने क्या लाए अपनी लेबोरेटरी के अंदर लाए और लेबोरेटरी के अंदर लाने के बाद उन्होंने क्या किया उसका जो भी हेचिंग जो भी प्रोसेस होई जब एक बाहर निकला मतलब एक से जब एंब्रियो बाहर निक तो उन्हों नहीं कि देखा कि सबसे पहले उस इतने किसने जो child birth हुआ था उसने सबसे पहले Lawrence से उनको क्या हुआ देख लिया अब जब जब Lawrence चलें तो वो क्या हुआ उनके पीछे पीछे चलता गया वो Bernard था अब चाहिए उसके सामने उसके parents से क्यों ना खड़े वो उसके पिछे नहीं जाएगा क्यों क्योंकि उसने जिस भी first moving object को देख लिया उसने लगा यही अपने क्या है माता-पिता तो उसने क्या हुआ किसको माता-पिता समझ लिया लोरेंज को अपना क्या समझ लिया माता-प लिया तो imprinting का मतलब डायेक्ट यह हो गया imprinting नाम सी प्रिंट मतलब माइंड के अंदर क्या हो जाएगा print हो जाएगा कोई भी object उसको बोलेंगे imprinting टैस्क्लिए कि किसके अंदर देखा सबसे पहले बैड के अंदर इन्होंने example में लिया सबसे पहले नहीं देखा मतलब लिया नहीं देखा तो आप इसे ट्राइगर करके देखिएगा इन सारी चीजों का ट्रै करके देखिएगा अब habituation के अंदर क्या आता है आपने मक्डी का जाला जरूर देखा होगा spider जो मकडी यह उसका जाला अब मकडी यह दी उसके ओपर है तो आप क्या करोगी उस मकड क्रिया करेगी एक्सन करेगी कि आप जैसी मतलब उसको यह लगेगा कि मेरे लिए क्या है डेंजर है तो वहाँ से भागने की कोशिश करेगी ऐसी चीज आप करोगे आप उसने बस यह उसको टक टक करोगे अब जैसे ही आप उसको पांच जसवार 20 वार कर लोगे फिर आप चीज से अपनको डेंजर नहीं तो डरने की जोरथ नहीं तो इसको क्या बोलते हैं है है विचुएशन मतलब उसको शीकना उसको आदत बना लेना तो एक इसके लेटा था था स्पाइबर के अंदर रिपीटीव स्टूमलेट जब अपन इसी चीज को देंगे तो वह स्लोली slowly क्या हो जाएगा decrease हो जाएगा तो इसका example कि इन्हों ने या प्रियोग किस पर किया spider के ऊपर किया यह साधे के सारे जो प्रियोग थे के लोरेंज ने ही किये ओके नेक्स आजाता है condition reflex type first जब अपन इसके उपर इन्हों ने किसके और प्रियोग लिया एक कुट्टे का प्रियोग लिया किसके ओपर प्रियोग किया डोग के ओपर किया अब डोग को क्या किया बांदिया और एक क्या लगा दी गंटी लगा दी अब लॉरेंज ने क्या किया जब वह कुट्टे को मतलब जब भी वह बोजं देते कुट्टे को उससे पहले क्या करते उस बेलको भजा देते और उसके दो तिन मीन बाद में क्या dasd क। Сам travailler वार जब उन्होंने ये किया तो उन्होंने जैसे ही सबसे पहले गंटी बजाई तो उसे कुट्ते के मुझे से क्या लार आने लग गया उसके अंद लग गया तो यह क्या वार कंडिशनल रिफ्लेक्स टाइप फ़र्स्त काता मतलब जो इन रेगुलर जो अस्टोंगलेस था वो क्या होगा आप यहाँ पर नेचुरल रिस्पोंज करेगा, अब आप देख रहे होंगे कि उसको यह नहीं है, यह चीज नहीं है कि खाना आने वाले है अपन को, कि मुझे लार निकारू, फिर उन्हें ने क्या खाना नहीं दिया, तो यह क्या किया है, उन्होंने लोरेंज में फ्रियो किया, नेक्स्ट इसी का पार्ट आजाता है, टाइप सेकिंड, इसके अंदर इन्होंने क्या किया, इसके अंदर जो एक केट थी, उस केट को क्या किया, एक पिंजरे के अंदर क्या कर दिया, बंद कर दिया, अब उसके पास ही क्या रख दिया जो पिंजरे खुलने के लिए एक लिवर होता है उस लिवर को भी वहीं कहीं न कहीं फिट कर दिया कि उसको जैसे ही प्रेस करेंगे तो वो केट बाहर आ सकती है बाहर क्या रख दिया उन्होंने फूड रख दिया अब क्या होगा यह बिली खुलेगा, ये बाहर आएंगे, बोजन को खाया, फिर उन्हें वापिस Kate को पिंजरे के अंदर रख दिया, अब जब अगली वार फिर से इन्होंने खाना रखा, तो ये process क्या होगी, जब पहली वार इन्होंने 20 वार ट्राय किया, तो फिर 15 वार के अंदर ही हो गया, ऐसे करत करते, दीरे करते, करते, 10-15 वार जब इन्होंने देखा, तो जैसे ही बोजन रखा, तो Kate ने डायरेक्ट लिवर को दबाया, और बाहर आगी, मतलब उसने क्या किया, इस चीज को लर्न कर लिया, सीख लिया, पता चल गया कि यहां लिवर है, इस चीज को अपन दबा देंग और बाहर आज़ेगा, नहीं, यह चीज क्या होती है, अपनी लाइफ के अंदर ही अडप्ट करनी पड़ती है, experience के तरू, जो अपने first point के अंदर क्या कि थी, बात की थी, next बात कर लेते है, latent जो behavior होता है, वो latent behavior क्या होता है, तो देखे, latent behavior में इन्होंने क्या प्रिव किया इन्होंने देखा कि एक क्या ले लिया, एक मेज ले लिया, पजल बॉक्स ले लिया, क्या ले लिया, पजल बॉक्स ले लिया, यहां पर क्या यह माउस है, इस माइस को क्या कर दिया, यहां पर छोड़ दिया, अब इस माइस को तो क्या निकलना है, यहां से क्या निकलना है बहार की साइड में निकलना है लेकिन जब यह यहां से निकलेगा तो घुंटा-फृता क्या होगा इसको पहले फूड मिलेगा तो यह क्या करेगा उस फूड को लेगा खाएगा उसके बार बहार निकल जाएगा इस चीज को repetitive किया बार-बार इस चीज को किया तो देखा कि पहली वार में चुआ क्या है पांच मिनिट के अंदर food के पास पूचा तो अगली वार में ये दो मिनिट के अंदर ही पहुँच जाएगा ये चीज बार-बार की तो यह हुआ जैसे ही फूड रखा वैसी ही चुगा अपने पहुंच गया मतलब उसने उस पास को क्या कर दिया सीख लिया उसको पता चल गया कि कहाँ पर अपनको फूड मिलेगा डायरेक्ट फूड लिया और क्या हुआ बाहर की और निकल लिया उसी रास्ते से जाएगा जैसे वो पहले रास्ते से गया तो मतलब उस चीज को सीख लिया कि इस रास्ते से जाएगा तो यहां फूड भी मिल जाएगा और फूड के साथ साथ इस दूसरे रास्ते से पन बाहर भी निकल जाएगे जाने को तो पजल में बहुत सारे रास्ते होते हैं बाहर की और लेकिन इसमें उस र प्रणिक के अंदर आपको सोचने की भी समता चीए रिजनिंग भी थोड़ी बहुत शीर फिर अपन क्या करते हैं इसको अपलाई करते हैं अब कैसे अपलाई करते हैं इसका एक्जामपल इन्होंने लिया चिपान जी के उपर किस पर प्रियों किया अब चिपान जी पर क्या इन्होंने एक रूम था इस रूम के अंदर क्या क्या उपर की और क्या लगा दिये केले लगा दिये खाने के लिए और नीचे क्या हुआ बहुत सारे बोक्स रख दिये और वहाँ पर चिपान जी को छोड़ दिया अब चिपान जी को बोग लगेगी तो उसको केले दिख र हो ली थी यह चीज उसने सोची कि मैं कैसे उस चीज तक पहुंचू बस वही चीज यहां आ जाती है अपने जो भी चीज है जो भी टारिगेट उस तक होंच सकता है अपन लोग तो क्या है इंसान है कि अपने नहीं पहुंच सकते हैं वही चीज यहीं ही पर होती है कि जब जीपांजी यहां तक पहुंच सकता है सोचिए इसने कितना दिमाक लगा एक एक box के उपर लग दिया और उसके बाद उसमें क्या क्या कृई है keep a खा लिये तो मतलब उसके अंदर क्या थी उस比如 बनाना खाने की उस ये खाने की क्या थी उसमे जिए उसे कह hИ ऊप भूक थी इसको और नोट्स का मैंने आपको बोल रखा है टेलिग्राम के उपर बिल जाएंगे थैंक यू नेक्स लेक्चर में पर फिर मिलेंगे